काहा है आपका नाम बताने पर भी नहीं सुन रहा है अंदर ही यह साथ एह कोना तुम लग काहा है आपका नाम बताने पर भी यह साथ काहा है आपका नाम बताने पर भी यह संदेख नहीं विवान टेकर तोल्ट वरी सेख काहा है आपका नाम बताने पर भी यह स्थने को लाए है आपका नाम बताने पर भी यह संदेख दोला राश्री वालों के लिए आज का दिन बहुत ही शुब है उस्तम सन्योग है आज के दिन वो जो भी कारे करेंगे उसमें उन्हें वो अभी तक सोके नहीं उठा है को के आंटी हलो भाभी मैं बोल रही हूँ दीदी कैसी है आप सब ठीकते हैं ना मैं बिल्कुल ठीक हूँ वैसे आप क्या कर रही है और क्या करूंगी श्री के पापा खेत पर गए हुए हैं और मैं यहां खाने की तियारी कर रही हूँ श्री भी साथ गया है वो खेत पर यहीं बड़ा है रात भर घुमता रहता है और दिन भर सोता है उसे फोन दीजिए देती हूं बेटा श्री श्री फोन बुवा का फोन बोल तो मैं घर पर नहीं हूं बाहर गया हूं मैं बोल चुकियों की घर पर है बात करना हम अलो बुवा जी कैसे हैं आप श्री नाम का मेरा एक भतिजा है उसने कहा था मेरे युएज जाने से पहले वो मुझे सी आफ करने आएगा लेकिन पता नहीं वो कहां चला गया क्या है बुवा जी यहां एक अर्जन काम आ गया था कैसा काम रे अब काम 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 राद भर लफंगों के साथ गुमना यही है ना तेरा काम सिर्फ सपने देखने वाला दिन में सोता है मेहनत करने वाला रात में सोता है आप तो मेरे बारे में सब जानती है बुवा जी जानती हूं इसले पूछ रही हूं तुम गाव में ही रहकर खेती करोगे या हैदराबाद जाकर नौकरी करोगे हैदराबाद में महां तुमें क पूफाची को फोन करना सब हैदराबाद से यहां आ रहें और आप मुझे हैदराबाद भेज रही है एए ऐसे कहानिया अपने माबाप को सुना ना घर की चाबिया वाच्मन राम बाबू के पास है पहुच कर फोन करना बाई कितना टॉचर करती हैं तुम ही बाग कर लेती ना मा देख बेटा काम तलाशने वालों की लोग मदद करते हैं काम करने वाले की इज़त करते हैं और तेरी तरह बेकार बैठने वालों से लोग चिरते हैं मैं तुझे इस तरह से नहीं देख सकती बेटा अब तुझे यह क्या यार वैसे तो मिनी बियर के भी पैसे लेता था और आज देखो ऐसे बारिश कर रहा है श्रोल क्यों बनाते हैं पॉले खोड़ते हैं न इसलिए भार बेचलर वात gonna कुछ लाइफ को छोर्णे के लिए और पारटी क्यों किसी को टाटा बाई बाई कहने के लिए तो मैं भी इस गाउं को टाटा बाई बाई बोल रहा हूं मतलब अरे हैदराबाद जा रहा हूं याने तुझे हैदराबाद में जॉब मिल गया है नहीं अमेरिका से ओरर आया है बिसनेस ओरर है उसमें कस्टमर्स के लिए कितना काम करना पड़ता है मेरा फंडा कलियर है, ये लाइफ है ना आश करने के लिए है एक बात-ज़र पर खासमेंね घास को बकरी खाती है और उस बकरी को खाता है इंसान, सब एक दूसरे पर डिपेंडेंट है, इसलिए मेरे पास एक आइडिया है, आज कल लड़किया हम लड़कों से कुछ जादा ही कमा रही है, ऐसे ही एक सुन्दर और बहुत कमानेवाई लड़की को पटा कर, लाइफ टाइम फुल एश करना है बस, अब मार्द हैं तो मैनत तो करनी पड़ेगी न, अगर हम लोग आज से मैनत करें, तो किस एज में करोड़पती बन पाएंगे, 40 प्लस, और अभी हमारी एज क्या है, 20 प्लस, मतलब हम अपनी लाइफ के 20 येर्स वेस्ट कर देंगे, यार, लेकिन अगर किसी अमीर बाब की लड़की हमारी लाइफ में आ गई तो क्या होगा सोचा, अरे 20 साल वाला काम एक साल के अंदर ही सेट हो जाएगा, दोस्तों, हाँ, अगर तुमारे पास लड़क्यों को बटाने के कला हो ना, तो बीस साल तक चपल गिसने की जुरुत नहीं है, समझ में यह है, ना, मुझे भी नहीं है, सर, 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 गुद मौर्निंग, सर, गुद मौर्निंग, रमबबू, कैसे हो सर, ठीक हूँ, एक हजार उपए दीजिये ना, मेरे पास तो नहीं है, लेकि आप अपनी बीवी के साथ कहीं भी जाएए, कुछ भी कीजे, मैं पूछूंगा ने, लेकिन रात को नौ के बाद एंट्री नहीं मिलेगी, पर क्यों, क्योंकि गेट को ताला लगा देता हूँ, तो अरे इतने अच्छे से पूछ रहा हूँ, कुछ तो बोल के जा सकता है ना, तेरी तो, क्या बे, अपाटमेंट के सारे लोगों को बिना दोए, इस तरी करके कपने देता ही क्या, लोकर साफ करके इस तरी करके दूँगा, तो क्या उनके पैसे डॉलर में बदल जाएंगे, ठीक है, लेकिन जोड़ी के कितने लेता है, एक जोड़ी के बीस रुपय लेता है, बस इतने ही, छी, इस तरह रगड़ के बड़ा आत्मी नहीं बन सकता तू, तीस रुपया लिया कर, आप तो साक्षात भगवान का रूप है, तो उपर के दस मेरे, यह तो इंसान के इतान निकला, आए हाए क्या चीज है, तू चीजबड़ी है, मस्त मस्त तू, चीजबड़ी है, मस्त, राम बाभू, ए राम बाभू, अपे काऊन है जो पेरा नाम लेरा है, सर, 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 बुड मॉर्निंग, सर, सव रूपे दीखे ला, आज कल तुम्हारी बहुर शिकायते मेरी शिखायद कॉन करने वाला पैदा हो गया तुम दे कुछ किया होगा उसने शाहिद पी रखी होगी एक्स्ट्रा काम करने पर पैसे नहीं मागऊंगा है क्या हाजी एक्स्ट्रा काम की एक्स्ट्रा पैमेंड मिलनी चाहिए अगर इतनी प्रॉब्लम है तो बताईए का मु लगता है बड़ी जिम्मेदारी तो बहुत है क्या करू भाई क्या करू यहां सब लोग डिपेंडेंट है मैं अकेला ही इंडिपेंडेंट हूँ अधार काड की तरह सब मुझ पर ही अधारित है अगर मैं आदा गंटा भी रेस्ट ले लू तो पूरा अपार्टमेंट हिल जाता है बाप राम राम आपका नेचर मुझे बहुत पसंदा है सान को मिली है साथ में नजी ड्रूंक भीएंगे आखे एंजे थे बाई मैं इस तरह पहली बार पी रहा हूं तू पर कैसे पीते हो इसे पीताओं ऐसे पीने में कुछ और ही मजा आता है अच्छा राम बाबू हाँ बोलो ना तुम्हें मेरा एक चोटा सा काम करना होगा इसलिए तो कुट्टे को बिस्किट खिला रहे हो तो राम बाबू को क्या समझाये आपने सवाल से पहले जवाब और काम से पहले पेमेंड लेने वाला है राम बाबू यहां के बारें कुछ और बताईए इस अपार्टमेंट की लड़कियों की डिटेल्स चाहिए न आपको मामुली लड़की के बारे में मुझे नहीं जानना है तो फिर रिच लड़की हो तो बताओ मुझे क्या मिलेगा अध्धा प्लस अध्धा एक फुल अच्छा पक्का मिलेगा ना तो मिली ठीक है बतादाओ सुनो इस अपार्टमेंट में फ्लोर है पाच, फैमिली है पचीज, उन्में लड़किया है पंदरा, चिकनी है चौदा, सिर्फ एक ही है जो सबसे सुंदरा और अमीर है, बिल्कुल हीरोईन की तरह लगती है, मिस्वोल्ड की तरह कैट वॉक करती है, हाँ दिलाने पर हजार के क्या बात है यार, रोज कार में घुम सकते हैं, हाँ घुम लेना, यार तो मिलाओगे कब उससे, आरे कल सुबही, कल सुबही, सुबही सुबही तो आती है न, क्या बात है यार इसको तो किसी भी तरह सेट करना होगा, औरना बक्रा हाँ से निकल गया तो, क्या सोच रहे हैं, और कितनी दिर रहां बबू, इक घंड़त हो गया है, और करते ही आने के लिए वो कई काफी दोड़ी ना है, कॉस्टिक है के वेट करना पड़ेगा, बार-बार प्रेस कर रह चल निकल यहां से पागल कई का भीकारी चल भाग, अरे देखो देखो मैडम की गाड़ी आ गई, देखो देखो, चलो जल्दी से हजार उपे निकालो, अभी तो दिये थे ना, समझा करो, उनके सामने आपकी तारीफ करने तो पैसे लगेंगे इना, और बात में तमें ठीक हो ना, एक तम पढ़िया हूँ, अचा पीछे से आया, सार, आपने बोला था ना, समार्टफोन करेंगे लिए पैसे देंगे, पीजी है सार, मैंने बोला था था, अचा भूल था है, बोला था तो ले ले ले, आओ, अरे लक्षमी देवी, थैंक यू सार, अपने सार, शेसो बीस में रहते हैं, हाई, सार, ये कामीनी जी है, फोर ट्वेंटी, जे में चारसो बीस में रहती है, ओ, लिफ्ट आगई सार, चलिए मेडम, आईए, चलिए सर, फोन करूगा, आँ, आँ, आराम से जाहिए, दबातो, दबातो, उपर, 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 जाहिए, कुछ ओ, आँ, आँ, आप टेंशन मत लेजे, मैं जॉबलिस हूँ लेकिन केरेक्टर लस नहीं हूँ, रुकी मैं वाच्पेंगे फोन करता हूं, राम बाबु, लिफ्ट बीच पही रुख गई है, हाँ, हाँ, हाँ रया हूँ, वैसे आप लटकों की बारे में क्या सोचती है, आ बहुत घबरा कहीं थी सुख लेने वाले या सुख देने वाले मैं कुछ समझा नहीं आप कहना क्या चाहती है इसमें समझना क्या सुख देने वाला अपनी बीवी को खुश रखता है सुख लेने वाला खुद के खुशी देखता है क्या बात किसी ने इस लाइन को इतनी क्यूटली लेगा आज तक थैंक यू आप तो इन सब चीजों में बहुत ही प्राक्टिकल है तो किस तरह का हास्बन चाहिए आपको मुझे खुश रखे और मेरी कमाई पर एश करता रहे और क्या सही लड़किया यार वैसे रामबाबू भी तताया नहीं जासे सेकिट ए रामबाबू कहो यार थैंक गॉट एक्सक्यूज मी मैं आप से कुछ कहना चाहता हूँ तैंक तक मेरे बहुत से क्लाइंट्स ने मुझे ऐसा कहा लेकिन मैंने कभी भरोसा नहीं किया पर आपकी बात सच लग रही है क्या हूँ आश्री मुझे उपर बुला कर ऐसे क्यों घूम रहे हो एनी प्रॉब्लम ने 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 ऐसा कुछ भी नहीं है मुझे तुमसे कुछ बात शेर करनी थी अगर तुम्हें पसंद नहीं आए तो कोई बात नहीं है क्या तुम मुझसे आ लव यू कहना चाहते हैं यह यही तुम्हें कहना चाहता था तुम बहुत अच्छी हो एक प्रेमी का की तरहा अपने प्रेमी के दिल में क्या है मैं समझ सकती हूँ आई शूर येस आप सो लखी लखी तुम नहीं लखी तुम मैं हूँ मुझे इतने दिनों से तुम्हारे जैसे का ही इंतिजार था वैसे मेरे बारे में तुम्हें सब कुछ पता है ना ऐसा मस समझना कि मुझे तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं पता मैं जानता हूँ तुम्हारे दिल बहुत अच्छा है वैसे अपने बिजनेस का टरन ओवर कितना है? कस्टमर्स अच्छी मिले तो महिने के 9-10 लैक्स? मतलब कि कार रेंटिंग में इतना पैसा है? मुझसे लोग कार रेंट पर नहीं ले जातें, जरुरतमन लोग मुझे ही कार में लेकर जाते हैं हुआ मतलब मैं पारो से प्यार में कर रहा था चैंद्रमु की से कर रहा था अबे राम बाबू कहा पसादियत तुने यार दादा दादा लगता है राम बाबू को किसी ने मारा है ये रो रहा है किसने मारा कौन मार सकते है राम बाबू को मैं रोता नहीं हूँ रूलाता हूं समझा रो नहीं रहा होगा तो फिर सो रहा होगा अरे नहीं साहब बाई आख फड़ड़ा रही है तो समाल कर रहे ना तो क्या होगा अरे पूरी बात को बता के जाओ अरे पागल कहीं का मुझे देखकर आखें क्यों मसल रहा है इसलिए मसल रहा हो अब जाओ यहां से पहली बाई आख भड़क रही है तो जरूर तेरा कुछ बुरा होने वाला है देख ले ले ना अरे ओ पंडेत सुबा सुबा अच्छा कैसा मूड खराब करके चले गए मेरा अब तक कोई बखरा नहीं मिला इस टेंशन को मैं सेह नहीं सकता अब तो पीनाई होगा लगा और तो पैग आज आओ तुम्हारा इंदजार था सर टेबल कहा है सर मेरे हाथ फिर है इसलिए मैंने टेबल हटा दिया आज की दो की पार्टि के लिए दारू के लाबहा और क्या परपर्स हो सकता मैं एककम सही बोले सर मेरी एक चोटी से शर्त है वो के पैग मारने के बाद ना मेरे आप महान है सर आप तो किंग हो सर बिलकुल रॉयल हो सर क्या सर आपकी इतनी तारीफ करने के बाद भी आपकी तरफ से कोई रियक्शन नहीं आ रहा है वो अभी पता चल जाएगा रहा है अभी क्या पता चलने वाला है सवाल के पहले जवाब काम से पहले पेमेंट लेता है यही बोला था ना तो यह बात है वैसे भी सर कुछ समझमें आए नहीं मुझे बिना बाटर का कौठर पीकर मैटर समझ में नहीं आ रहा है तुझे अऄसश सर आप está आपके मारने से मुझे लग रहा है कि आने वाले वक्त पने मैं बाट ज्यादा पितने वाला हूम आपसे मैं पैर बढ़ता हूँ सर, बताये क्यों मार रहे है मुझे, बिना बज़े मत मार ये सर, मुझसे क्या गल्ती हुई है, बताये ना सर, दीरे दीरे तुझे सब समझ में आ जाएगा बेटा, मेरे पास एक और आफ़र भी है बता हूँ, मुझसे ओवर स्मार्ट बनने की अचाने दीजे ना सर, अर क्या हूँ, हूँ, कर रहे हो, जाने तो ना, अभी अभी तो आब अच्छे थे, अचाने कपको रोना कहा से आ गया, दुनिया वले अपको पागल समझेगे, अरे बताये ना सर मेने कौन सान्याइग किया है, ने घुर बाप किया है, घुर दोका मुझे धोगा दिया तुमने अच्छ जाने एंजने में मैं इसको फुसा डाला मैं अपना घर बसाना चाहता था तेरी बज़े से टाइम वेस्ट हुआ पैसा वेस्ट हुआ मेरे सारे कपड़े वेस्ट हो गये मेरे सारे ड्रीम्स को डाइनमाइट लगा कर उड़ा दिया तुमेर तुझे मैं नहीं जोड़ूगा तुझे मैं जान से मारते हुआ तुझे मैं जान से मारते हुआ पच्छा था गया बागते है हुआ अरे अरे यार ये तो कोई मोडल लेगती है अभी पड़ाता हो इसे अरे ये तो कोई मोडल लेगती है हाई जानू आज मेरी नाइट शिफ्ट है जानू हम दो पेर में ही मिले प्लीस मुझे टच मत करो शादी करने वाले को टच करने में क्या बुराई है तुम्हारे लिए तो ये बहुत ही नॉर्मल है न शादी के बाद हनीमून के लिए कहां चाहेंगे जानू अनिमून तो तुम रोजी मनाती हो मुझे की पूछ रही हो तेरा हुसन है जलता शोला गुड मॉनिंग मैडम गुड मॉनिंग राम बाबू मेरे पूरे एक्सपेरियंस में मैंने आज तिक तुम्हारे जैसा कोई नहीं देखा मेरी किसमती खराब होगी मुझे राम बाबो की बाते माननी ही नहीं चाहिए तुम्हारे जानू अशे प्रेसमत कीजे लिफ खराब हो जाएगी आ रही है आ रही है अशे देखे आगी स्टॉप अशे लेव वट इस देस दाए मेरे जानू हजर मिलके वाँ इस माई शेर्ट ये लीजिए थैंक यू जी आप बहुत अची है यह सान जिन्दगी भर मी बुलूंगा मैंने सिर्फ शेर्ट दी है इतनी ओवर एक्टिंग क्यों कर रहे हो यह लगी शेर्ट है तो मैं तुरा ज्यादा एक्साइट हो गया हम जड़ा हटेंगे आहां बिल्कुल आए ना वैसे मैं अपनी हेल्प करने वाई लड़की का नाम जान सकता हूं क्या इस्टूपेड है स्टूपेड क्यों हलो यह मेरा पीछा क्यों कर रहा है यह तुमेरी पड़ाव संदे तूपेड क्यों तुझे देखा तो यह जाना सनम अब यहां से हिलना मत वरना जान से मार दूगा क्या हुआ क्या आले राम बाबू साम को मिलकर पार्टी करेंगा रात में आपके करना में देखकर शराब पिना मना है ऐसा मैंने खुद के लिए कानून बना लिया है मुझे माव कर दो ठीक है पर उसके लिए तुमें मेरे दो काम करने पड़ेंगे कौन से काम पहला जिसने शर्ट दिया उसका मुझे फुल डीटेल चाहिए दूसरा उस चंद्रमुखी को इस बिल्डिंग से बाहर नहीं निक कर सकते हैं चोड़ो दो बात को राम बाबू हमें उससे बिल्डिंग से निकाल नहीं होगा राम बाबू बताओ हमारा मकसद क्या है तुम मुझे से कितना मार गा हुए कोई बात नहीं कि दर्द नहीं होता यह यह लो हाँ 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 है नमस्कार मेडम कौन है मैं आपका फैन हूँ वाट रॉंग नंबर आप काविया ही है न हाँ तो आप बहुत ब्रेट है जी बिना जान पहचान के शट उठा कर दिया आपने आजगल की दुनिया में इतने भले लोग मिलते का हैं थैंक्स हेलो अनन्द पुर से थैंक्स कहने के लिए आपका फैन बोल रहा हूं किसलिए शट देने के लिए थैंक्स और कोई काम नहीं है क्या तुम्हें हमारे किसी भी काम से आपको थैंक्स बोलना ज्यादा जरूरी है इसलिए कॉल किया तो अज्रेस बताती हूं हाइदरबाद आकर थैंक्स बोलो मेरी बात खतम भी नहीं हुई और बीच में फोन काट दिया अभी बताता हूं हेलो हेलो है रवास से आपका प्रशंसक बात कर रहा हूं है जट देने के लिए थैंक्स मेडम तुम पागल हो गया कस्टमर केर वाले इतना टॉर्चर नहीं करते हैं अगर एक और बार काल किया ना तो पुलिस कमपेट गर दूगी हुआ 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 काव्या जी को मेरा धन्यवाद मेरी शुर्ट लोटा कर आपने साबित कर दिया कि आप कितनी अच्छी हो आपका ये ऐसान में कैसे चुका काव्या जी को मेरा धन्यवाद मेरा शुर्ट लोटा कर आपने साबित कर दिया कि आप बहुत अच्छी हो आपका ये हैसान में कैसे चुका आपने जो पैसे दिये तो फ्लाइक्स और कटाउट पे खर्च हो गए केबल टीवी पर आट देने के लिए पैसे निकालिये पैसे निकालिये पैसे तो अरे हां बन कर रहा हूं चुपचा बैट जब तक बन में करूंगा तब तक चिलाती रहेगी क्या है यह काविया बॉर्निंग आई यू माद इतनी चोटी बात के लिए इतनी ओर आक्टिंग क्यों तुम्हारे लिए वो छोटी बात हो सकती है लेकिन मेरे लिए तो भूग अब यह सब बंद करोगे या नहीं पसंद नहीं है क्या आई हेटिट ओय राम बाबु दीदी कि भूख लगी है दाश रुपह दो ना बाइया चलवक ऐसे तो से भीक मांगने की आधत पड़ जाएगी पता नहीं कब से भूखा होगा इसलिए मैंने पैसे दे दिये वाह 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 क्या बात है एक्सलेंट मुझे मुझे फोन करके सब को बताना होगा मुझे पोस् काव्या अगर फिर से कॉल्स आए ना तो हुआ है कि अ कोई भी लड़की हो लड़के से पटकी जरूर है यही तो खुद्रत का खेल है आज उसे कितनी बार कॉल के हैं पूरा दिन कॉल करता रहा स्विच आप आ रहा था तो बताओ में क्या करता क्या करूं कोई नया प्लान बनाना होगा कोई प्लान ही नहीं हारा दिमक में यह सही रहेगा तो बहुत ग्रेट हो थांक यू सो मच तुमने मेरी शर्ट वापस कर दी तो बोलो यही कहने आया हो ना मैं इस वज़े से आनी आया हूँ तो फेर क्यों आया हो आपका दुपट्टा गिर गया था उसे दिन हाया हूँ किसने कहा यह मेरा दुपट्टा है इस अपार्टमेंट में इतना азबने के लूंह करने का टेस्ट आपका ही हूसकता है यहरा नाम लिखा था है थाला नाम में लिखा है मेरा नहीं है अहां हटलो अध्स्कूलviolet अब क्या हुआ यह दुबट्टा अपका नहीं है ना तो यह ड्रेस भी आपका नहीं है नहीं है मेरा नहीं है अरे नहीं नहीं आपको यह पेमी हो रही है अलो स्टूपड है अलो मैंने अपकी शॉट लोट आई थी आपके ड्रेस नहीं लोट आएंगे हुआ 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 है हलो काफिया बरिस्ता में आजा नहीं नहीं मुझे काम है परिस्ता में अब बुलात उलिया आप क्यों नहीं कर रहे है कॉफी नो थैंक्स क्या कहना है कहो आप यू अप्यार में जानते है कितना हो तुम प्यार में जानने की जुरुत थोड़ी होती है एक दूसरे पर भरोसा ही काफी होता है हाँ तुम ठीक कह रहे हो पर भरोसा करने के लिए भी टाइम चाहिए ना तो ले लो ना तुम्हें जितना टाइम चाहिए उतना ले लो लेकिन हमें डेट फिक्स कर लेते हैं क्यूं बぇटा कैसे हो तुम क्या चल रहा है बहा सब ठीक है ना आभवाजी यहा सब ठीक है वैसे तुम्हारी जॉब सच कैसे चल रही है पर सोंगी फाइनल इंटेव्यू है इस बार तुम्हें सेटल हो जाऊंगा सच में सुपब मुझे तुम्हारे टैलेंट पर पूरा भरोसा है जॉब मिलते ही कॉल करना भूलना मत गुड लाग थैंक्स बॉजी कॉल करूंगा श्री मुझे कॉल करके विश करेगा या नहीं सर मैंने शराब बन कर दिया मैं नहीं पीता विखो राम बाबू आज मैं बहुत यह से मूड में हूँ और अगर तुने आज नहीं पी तो मेरे दिल में जितने कुश्चन हैं उन सब के आंसर देने पड़ेंगे सोच ले अरे इतने आफ़र किसली है अजर डाली है इसके साथ दोस्ती करके तुफस गया राम बाबू बिना किसी कारण के भी दुनिया के सारे बेवकुफों से कॉल करवाता है आज मैंने बर्दे ही जानकर भी मुझे फोन नहीं किया और कहता है प्यार करता हूँ इटियट फोन करेगा या नहीं करेगा करेगा या नहीं करेगा करेगा या नहीं करेगा मैं बेवज़े इतना क्यों सोच रही हूँ उससे मेसेज ही कर दे थी हूँ आप मानो सर कॉल गल को खाली करवा कर तो ड्रीम गल को लाइन में लगा दिया, लाइन में ने लगाया, दिल में रखा है उसे, सोचा था में लड़की पड़ा के सेटल हो जाओंगा, लेकिन जब से मैं काव्या से मिला हो ना, तो लगता है गाव में जाकर खेती भी करूं, तो भी अपनी जिंदगी खुशी-खु हुआ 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 है हुआ हुआ है हर्णिदू हर्णिदू बाहर हूँ काविया क्या बात है कुछ नहीं हमारे बिल्दिंग के पास जो मंदिर है न वहाँ आ सकते हो तुमसे कुछ बात करनी है दस मिनिट में आ जाओंगा वेट करो ठीक है ओके वेट करती है बाई करता बात करता दिने हमारे वेट करहें जो दोगा द्टरस स्ASHी के अर बात करो ठीक है झाल झाल साहब को टाइम मिल क्या मुझसे मिलने का? मेरे साथ चलो अर्जिंट नहीं आऊंगी, तुम जाओ यहां से प्लीज, मेरे साथ चलो ना जब तुम्हें मेरी कोई फिक्र ही नहीं है तो मैं क्यों आओ तुम्हारे साथ? लडाई मुझसे बाद में कर ले ना, अभी मेरे साथ चलो कहां ले जा रहे हो मुझे? अरे चलो तुम्हारे हम सब्सक्राइब ज़रा इस वहारे जो आजय है इस प्लीज, तुम्हें नहीं लगता तुम्हें ये कल करना चाओ तुम्हारे साथ तुम्हें ये कजा ले ज़ब हुआ है चाहिए था एक बाद बताओ कल से तुम मेरे ही बारे में सोच ली थी ना मतलब 24 गंटे है ना एक इंसान के बारे में इतना सोचने का मतलब है कि तुमने फैसला कर लिया होगा अब मुझे बताओ तुम्हारा फैसला क्या है अब यू अब यू गाफ लेक फ्लेट सिया वास किसी प्लीज सत्या, प्लीज सत्या, आगे से कोई गल्ती नहीं होगी, इल्सान चब एक पार गल्ती करते था, तो उसका बार बार गल्ती करने का मन करता इसलिए ये ट्रीट्मेंट दिया है, एक जब कभी भी कल्ती करने का मन करें तो मुझे ही याद कर लेना, मार डानो हाई आंकिल, ऐसे अचाना कैसे आना हुआ, ऐसे ही किसी भी काम में कमिट्मेंट होना चाहिए, धोखेवाजी नहीं होनी चाहिए, सत्या, इसलिए उसे ट्रीट्मेंट दे रहा है सुरी फर दे इंकन्विनियंस काविया, बजबूरी में यहां रखना पड़ा इने, दुमारा ऐसा नहीं होगा एनिवेज, हाव आई यू, आंकल काववी नहीं नहीं पिटा, अभी कुछ नहीं चाहिए, लेकिन तुमारा या रहेना ठीक नहीं है, तुम अभी बाहर चली जाओ, मैं फोन करूँगा तब आ जाना, ठीक है तुम यह क्या करे हूँ, अंदर हो क्या रहे चलो बताती हूँ इंसान डर से काबू में रहता है, मारने से नहीं मैं जानता हूँ वाट्स हैपनिंग, तुम्हारे फ्लैट में वो हो क्या रहा था, भूबंदा है कौन, तुम्हारा क्या वास्ता है उससे उसका नम सत्या है, पेरे माबाप को मार कर मुझे अनाच बना दिया उसने मतलब उसने तुम्हारे माबाप को मार दिया? हाँ पर क्यों? मुझे पाने के लिए वाव, वाव, तुम्हारे माबाप की स्वागरात का महुरत निकालने वाले पंडित को स्पेशल थैंक्स बोलना पड़ेगा क्या है पागल हो गए हो क्या तुम्हें देखकर भी कोई पागल नहों ऐसा हो सकता है कि चपपल से मारूंगी प्यार करने वाले से चपपल मारने की बात करना बत्तमीसी कहलाता है लाव मे पाई लागो ससुर ची जब मेरे ममी पापा ने शादी के लिए मना किया तो उसके उने मार दिया मा जब माबाप प्यार को एक्सेप्ट नहीं करते तो प्रेमी आदमात्या करते हैं लेकिन अपने प्यार को जिन्दा रखने के लिए मैंने तुम्हारे माबाप को मार दिया उनके लिए रो क्यों रही हो You should feel happy सिर्फ पांच मिनिट में तुमने मुझे इस दुन्या में अकेला कर दिया तुम्हें अकेला इसलिए किया है था कि तुम मेरे बारे में सोचो तभी तुम उससे प्यार करोगी ऐसा कभी नहीं होगा एक बार मौच से प्यार कर लोगी पर तुमसे कभी नहीं उझे ही मौच समझ कर प्यार करो तब और भी अच्छा लगेगा Feel my love Feel my love तुम अपने माबाप के कातल के साथ रहती हो फिर तो तुम बड़ी हिम्मत वाली हो मौका और उम्मीद इंसान को हिम्मत दे ही देती है मौका? उम्मीद? मेरे ममी बापा के मरने के बार मेरे रिष्टेदारों ने उससे डर कर मुझे एक कॉल तक नहीं किया यहां से भागी भी थी पर पकड़ी गई आत्मात्या करने की सोची रही थी कि तुम मिल गए प्यार हो गया सब कुछ पर सचानक से हो गया वो सत्या बहुत ही डेंजरस इंसान है अगर उसे हमारे बारे में पता चला तो वो मेरे ममी पापा की तरह है तो में भी मारने में ज़रा भी नहीं इचके जाएगा और मैंने ही चाहती कि ऐसा कुछ हो यहाँ से कहीं भाग चलते हैं श्री भागना इस प्रॉब्लम का सेलूशन नहीं है भागने के बाद भी अगर उसने हमें ढून लिया तो फिर सोचो क्या होगा अगर उसे ये पता लगा कि हम भागे हैं तो फिर वो अपनी पूरी ताकत लगा देगा हमें ढूनने के लिए इस तरह भागना बेवकूफी होगी हमें कोई और रास्ता ढूनना होगा इससे बचने के लिए पर वो रास्ता होगा क्या हाँ तुमसे एक बात पूछना तो भूली गया वहाँ वो शूर कैसा था किसी ने सत्या को धोखा देकर पांच करोड हाड़ अप लिये थे उनी पैसों को रेकावर करने के लिए उसे मार रहे थे मतलब वो पास करोड रुपए तुमारे फ्लैट में ही रखे हैं राइट हाँ है सुपर्ब बेवी अब तो भागना ही पड़ेगा कैसे तुम सत्या के बारे में सब कुछ डीटेल में बताओ फिर बताता हूं कैसे सत्या माफिया जॉन केपी का राइट हैंड है लेकिन कैपी के बेटे छोटू और सत्या की बिल्कुल नहीं बनती वो सत्या का आदम है हमारे लिए काम करने वाले हजारों में जाएंगे लेकिन हमारे लिए जान देने के लिए हमेशा तयार रहने वाला एक ही शक्स है और वो है सत्या उससे तुम्हारा जगड़ा करना अच्छी बात नहीं है बेटा मतलब अब मुझसे ज्यादा इंपॉर्टन सत्या है राम केपी का लीगल अडवाइसर इसकी बाद मानो कोट का ओडर हो सर क्या हो गया किस हमारे फिवर में नहीं है सर ठीक है मैं देखता हूँ केपी उसकी कोई बात नहीं ड़ालता तो जो पैसा तुम्हारे फ्लेट में है वो सत्या का है या पिर केपी का है आ यू शोर पक्का I'm sure about it ठीक है तो आगे की कहानी क्या है सत्या और छोटू की नहीं बनती इसलिए कॉम्प्रमाइज करवाने केपी आ रहा है ओके मीटिंग का है केपी जब भी आता है सेफटी के लिए मीटिंग मेरे फ्लाट में होती है ओहो ठीक है अब ये बताओ सत्या के वीग पॉइंट्स क्या है बहुत ड्रिंक करता है लेकिन स्मोक से अलरजी है ऐसा क्यों? उसे आस्थमा है इनहिलब के बिना एक पल भी नहीं रह सकता अहां बस बस बहुत बता दिया आगे मैं समाल लूगा अब हम क्या करने वाले हैं? यहां से सुनो वो उन पैसों की टिंशन में रहेंगे और उसका फाइदा उधाचे हम निकल देंगे ओए रामबाबु तुम रात में कहीं मज जाना मुझे अरजेंट काम है यह शादी के लिए लड़की वाले देखने आरे है तेरी शादी किसमत भुटी लड़की लिए हमेशा पैसे ही मंगता है कालो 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 कावियाप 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 इनहीलेप नहीं है खत्म हो गया है अब क्या होगा वर्कल में मेडिकल शॉप है लेकर आओ वास्थर विए कि अॉप प्रस्त्र बीच प्रस्त्त सुपत्स वास्व यॉप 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 हुब लुण लुणका वुणका हुब सबस्क्राइώenty अगादोना अगादो हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है यह लोग कैसे हो गया काफी आप्ता काई क्यों नहीं काफी आप्ता काई क्यों नहीं हुआ है हुआ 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 छोटू अकेला आया था हुआ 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 है एनी प्रॉब्लम चीप ट्रिक पैसे चुरा कर मुझे केपी की नजरों में गिराना चाहता है वो हाफ मतलब वो तुम्हें फसाना चाहता है वो मुझे क्या फसाएगा फसाओंगा तो मैं उसे उसे लगता है कि पैसे चुराने से मैं ढर कर भाग जाओंगा लेकिन सत्या ढरना नहीं डराना चांथा हलो बेबी वराई डूएंग नाथिंग मुझे बहुत डर लग रहा है श्री क्यों क्या हुआ सोचा था पैसे ना मिलने पर यह टर कर भाग जाएगा लेकिन यह तो चोटो को डरा कर पैसे निकलवाने की बात कर रहा टोंट वारी जैसा मने सोचाया वैसा ही होगा तुम चिंदा मत करो बी हैपी ओके अगे हूँ ओके जपने पुटित पिलिए बिल्ग रापल हुआ है झाल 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 कर रादो कुब एफूखँ, की चेर्सेयर हाप in वार्ट सप्ट्या नथिंग ग्रेट, एज उजवल विबान को रिकावर किया है पांच करोड मिले हैं पांच करोड है? या पांच करोड से ज्यादा है? वो तो तुम्हें पता होना चाहिए कोड क्या है? कोड की तुम्हें क्या जरूरत? बिना कोड के बैक कैसे उपन होगा? तुम्हें से हो जाएगा तुम पागल हो गए हो क्या? छोटे कोड के बिना बैक कैसे उपन होगा? एक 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 शट! टैक चिटिंग सत्या, क्या है यह? अपने बेटे से पूछो मेरा बेटा जल्दबाजी करता है पर जोरी नहीं कर सकता बाप को बेटे में बुराई नहीं दिखती लेकिन दुनिया वो देखती है जो सच है क्या सच? कैसा सच? काम तभी शुरू करो जब अंजाम तक पहुँचा सको मारोगे? हमें मारोगे? कली के आवारा कुत्ते में हमें मारने की हिम्मत आ गई है चल मार मार कर सिंदा बच जाएगा तू मारना तेड़े बारे में मुझे पहले से पता था लुछ पर मेरे पापा ब्लाइन पेड करते थे वरना मैं तुझे कपका मार तेता चल मार मारना इम्मत है तो मार मार झात वर करण करन एक्सपेक्ट नहीं किया था ना मैं वही करता हूँ जो कुछ सोच नहीं पाता हाँ बोलो हाँ ठीक है हाँ पहुंच जाओंगा कहाने कर जा रहा है को अबाँ बच्छर रहा हाँ को जाँ कि अबाँ कि अबाँ कि अबाँ यह मोहन फोन क्यों कर रहा है कहीं फ्लेट पर तो नहीं पहुच गया यह फोन क्यों नहीं उठा रहा है मौहन जाए पूसरन नहीं मौहन आजायका झाल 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 हाँ ठीक है हलो काव्या ये गन चलने की आवाज कैसी थी वो तुमें कहले गर गया था जैसा हमने सुचा था उसका बिल्कुल उल्टा हो रहा है पैसो के लिए सत्या ने केपी और उसके बेटे छोटों दोनों को मार दिया और अब वो पैसे ढून रहा है श्री अभी वो मुझे चोटों की घर भी ले गया था तो फिर अब हम क्या करें मैं तुमसे पूछ रही हो तुमका हो तो कोई बहाना बना कर तुम्हारे पास आ जाती हूं और वो पैसे लेकर कहीं भाग चलते हैं श्री फोन दो फोन दो काविया तुम्हें फोन क्यों कर दिया कौन है बे तु किस के साथ मिलकर तुने ये प्लान बनाया है कौन है वो काविया काविया कौन है ये तेरा प्यार हां मैं इससे प्यार करती हूं मैं भी तो तुमसे प्यार करता हूं न तो तुम भी मुसे प्यार नहीं कर सकती थी ये सब आपसो न ऑपाएगा भाई इक गांग भे भी मैं आपकर सिखता मुझे तेरी पकवास नहीं सुन्नि है बता पैसा कहा रखा है मुझे नहीं पता तो इसे पता होगा रे बता पैसा कहा है ये बता कि वाज किसमत तेरे साथ है पर पहले ये बता कि पैसा कहा है हमारा शेर कितना होगा पैसा कहा है मुझे नहीं पताद तो तू ऐसे नहीं बताएगा भाई एक छुथासा डाउट है क्या डाउट है आप तो प्यार करते हैं ना इस से मेरे लिए प्यार से ज़्यादा पैसा है अब मेरे लिए ये बेकार है तुम मुझे नहीं मार सकते क्यों अरे अगर मैंने जुट बुलाओ तो शेट और चर्ट कब तक चलेगा शेट शायद मोहन आ गया है वो हमेशा वक्त पर याता है देखो मोहन के आने तक तुम चुप रहोगी पैसे दूगा 50-50 और इसे छोड़ दूगा पात्रूम में जाकर फ्रेश हो जाओ ओके आईये क्या हुआ दोर खोलने में इतनी देर क्यों लगा दी बालकनी में था इसलिए देर हो गई काव्या कहां है बात्रूम में है पास के बारे में कुछ पता चला बहुत बार कोशिश की थी कोई फोन ही नहीं उठा रहा है चोटू का फोन भी नहीं लग रहा है कहीं डेविड गैंग ने तो नहीं कुछ कर दिया वही तो समझ में नहीं आ रहा है चाहे कोई भी काम क्यों नहों आपके पास तो information रहती है ना इसी बात की तो tension है पैसे मुझे बिना बताए वो कहीं जाते नहीं है KP का phone है उठाओ ना हाँ हलो बस एई तुम मोहन के साथ चले जाओ हम लोग पैसा लेकर चले जाएंगे अगर ज्यादा नाटा किया ना तो बाहर आकर मोहन को सब कुछ बता दूँगी वाट कहां आपको कुछ हुआ तो नहीं ओके ओके ठीक है भाई यहीं है मैं phone करता हूँ क्या हुआ एयरपूर्ट से लोड़ते समय है डिविट केंग ने अटेक कर दिया मैं जाओंगा तो प्राब्लम हो जाएगी इसलिए आपको बुलाया है ठीक है मैं जाता हूँ आंके अजए खलाएगी हुआ धव मेन हुआ हुआ वज एद एखे एंट होग बालो आपिन आलो आपिन करताओ राहिं ए भाखी हुआ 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 सबस्तां demasiado उत्यार किम उनस नहीं जनस 문망 झाल सत्या सत्या मार दोगी मुझे मारोगी बहुत को मारना मुश्किल है मारो कर दो मारो अ क्या हुआ बेटी, वो कहां है? जैसे उसे बता चला आप आ रहे हैं, वो यहां से भाग्या, अंकल? ठीक है, उसे तुम्हें देख लूँगा, पर तुम यहां से चली जाओ ओके आंकल और हाँ काविया? अगर कोई भी बात हो, तो मुझे फोन कर देना ओके आंकल इस गड़ी की डेड बाडी का क्या करें? बाता चुम्हें बाता चुम्हें बाता हो अगर कोई बाता हो तुम्हें बाता हो यजाओ कोई भी बाता हो यजान अगर काविया ओक वड़ी आंकल